आज में आपको एक आईसे इंसान के बारे में बातेने वाले हूँ जिन्होंने आपरिका के रंगभेत को समुन नश्ट किया ये करने के लिए उने अपने जीवन के 27 सल जेल में काटने पड़ी आज में आपको नेलसन मंडेला की कुछ महत्वा पुर्ण जान करी बाताने वाल इससे पहले अगर आपने आभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो जल्दी सब्सक्राइब करें और साथ में देएगे बेल आइकोन कदा बना लोग हूँ और आप मुझे सोसिल मेडिया याने की फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी पॉलो कर सकतें लिंक उन्हें जिस सेल में रखा गया था वह 8 फिट गुना 7 पिट का था यहां उन्हें एक खास फूस की एक चटाई दिय गए थी जिस पर वह सोते थे साल 1990 में स्वेथ सारकार से हुए एक समझोते के बाद उन्होंने नए दक्षिन आफरीका का निर्मान किया निल्सन मंडेला को आफरीका का गांधी भी कहा जाता है मंडेला गांधी जेके विचारों से खासे प्रभावित थे गांधी के विचारों से ही प्रभावित होकर मंडेला ने रंगवेद के खिलाफ अपने अभियान की शूरात की थी यह अभी रोचक बात है कि मोहंदास कर चंद गांधी को आत्मा गांधी बानाने वाली भी दक्षिन आफरिका की ही धर्थी थी जहार रंगवेत के कारण उन्हें ट्रेन की फर्ष्ट क्लास बोगी से बाहर कर दिया गाया था। ना खाया तो वो बारतिय चिकन करी और राइस था। उन्हें लोग प्यार से मधिबा बुलाते थे। दस मई 1994 से 1999 तक दक्षिन आफरिका की राष्ट्रपती रहे। वे आफरिका के पहले अस्वेत राष्ट्रपती रहे। उनकी सरकर ने सालों से चलिया रहे रंगवेत की नीती को खदम करने का काम किया। उन्होंने दक्षिन आफरिका को एक नाया यूग में प्रवेश कराया। नेलसन मंडिला ने जिस तरह से देश में रंगवेत के खिलाब आपना आवियान चलाया। उसने दोनिया भर को अपने और आकरशित किया। यही कारण रहा कि भारत सरकर ने 1990 में उन्हें बाहरत का सर्वच्चे नागरी सर्मान भारत रतन से सम्मानित किया। मंडिला भारत रतन पाने वाले पहले विदेशी है। जगदी से जाकर विजित कीजा। धन्यवाद।